नमस्कार आये सुनते हैं सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखीवी एक कहानी धाती दोस्तों कहानी शुरू करने के पहले में धाती शब्द का अर्थ आप सबू को बताना चाहोंगे धाती शब्द का अर्थ होता है कठिन समय पर काम आने के लिए बचा कर रखावा धन या संचित जमापूंजी या किसी के विश्वास पर उसके पास रखीवी वह चीज या धन जो मांगने पर तुरंत उसे वापस मिल सके तो आये कहानी सुनते हैं कहानी अच्छे लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजे तो आये सुनते हैं थाती क्यूं रोती हूं इसे नाहक पूछ मेरे जले पर नमक न छिड़को जरा ठेहरो जी भर के रो भी तो लेने दो नजाने कितने दिनों बाद आज मुझे कुल कर रोने का अफसर मिला है मुझे रोने में सुख मिलता है शान्ती मिलती है इसलिए तो रोती हूं रहने दो इसमें बाधा न डालो रोने दो क्या कहा, किसके लिए रोती हूँ आ, इसे सुनकर तुम क्या करोगे उससे तुम्हे कुछ लाबना होगा पूछो ही न तो अच्छा है मेरी यह पीड़ा ही तो मेरी संपत्ती है जिसे मैं बड़ी सावधानी से अपने रिदय में छिपाए रहती हूँ इतने पर भी सुनना चाहती हूँ तो लोग कहती हूँ किन तु देखो, जो कहूँ वही सुनना और कुछ न पूछना वे एक धनवान मातापिता के बेटे थे इश्वर ने उन्हें अनुपम रूप दिया था जैसा उनका कलेवर सुन्दर था उससे कहीं अधिक सुन्दर था उनका रिदे वे बड़े ही नेक, दयालू और उदार प्रकृति के पुरुष थे गाउं के बच्चे उन्हें देखते ही खुश हो जाते बुढे आशिरवात की वर्षा करने लगते और स्त्रिया उन्हें अपना सच्चा भाई और हितु समझती और नौजवान तो उनके इशारों पर नाचते थे तातपर्य यह की वे सभी के प्यारे थे और सभी पर उनका स्नेह था मैं उन्ही के गाउं की बहु थी मेरे पती वहीं प्राइमरी पाटशाला में मास्टर थे घर में बुड़ी सास थी, मेरे पती थे और मैं थी महंगाई का जमाना था, बड़ी मुश्किल से गुजर होती थी घर के प्राया सभी छोटे मोटे काम हाथ से ही करने पड़ते थे एक दिन की बात है मैं वैसे ही व्याह करके आई थी मैं थे शहर की लड़की, वहाँ तो नलों से काम चलता था भला कुए से पानी भरना मैं क्या जानती? मेरे सास मुझे अपने साथ कुए पर पानी भरना सिखा रही थी अचानक से न जाने वे कहां से आगे और हसकर बोले क्या पानी भरने की सिख्षा दे रही हो मा जी? आपने ऐसी अल्धर लड़की व्याही ही क्यों? जैसे पानी भरना भी नहीं आता? मैंने घोंगट के भीतरी जरा सा मुस्कुरा दिया सास ने कहा बेटा इसे तो कुछ भी नहीं आता बस रोटी भर अच्छा बना लेती है ना पीसना जाने ना कूटना गोबर से तो इसे जैसे घिन से आती है बड़ी मुश्किल से कहीं कंडे थापती है उसके बार दस बार हाथ धोती है हम तो बेटा गरीब आदमी है हमारे घर में तो सभी कुछ करना पड़ेगा दूसरे दिन मुझे अकेले ही पानी भरने जाना पड़ा मैं रसी और घड़ा लेकर पानी भरने तो जरूर गई पर दिल धड़क रहा था कि बनता है या नहीं बनता ना सास थी और ना ही कोई कुए पर था मैंने घूंगट खोल लिया और रसी को अच्छी तरह घड़े के मूँपर बांद कर कुवे में डाल दिया डब डब करके बड़ी देर में कहीं घड़े में पानी भरा उसी खीचने लगी किसी प्रकार खीचता ही न था जियो त्यों करके आधी रसी खीच पाई थी कि वे सामने से आते वे दिखाई दिये कुवा उनके आते के अंदर ही था और बंगले में जाने का रास्ता भी वहीं से था सामने से वे आते वे दिखे तो लाज के मारे मैंने जोही घूंगट सरकाने के लिए हाथ से एक रसी छोड़ी तो ही अकेला दूसरा हाथ पानी से भरेवे घड़े का वजन संभाल न सका जटके के साथ रसी समेत घड़ा कुवे में जा गिरा मैं गिरते गिरते बची एक मिनट में यह सब कुछ हो गया वे बंगले से कुवे के पास आ चुके थे मैं बड़ी घबराई घूंगट भूंगट सरकाना तो भूली गई जुक कर कुवे में देखने लगी मेरे पास तो रसी और घड़ा निकालने का कोई साधनी न था निरुपाई हो कार्तर द्रिष्टी से उनकी और देखा मेरे अवस्था पर शायद उने दया आ गई वे पास आ कर बोले आप घबराईये नहीं मैं अभी घड़ा निकलवाई देता हूं फिर कुछ ठहर कर मुस्कुराते वे बोले किन्तो आज आपने यह साबित कर दिया कि आप शहर की एक अल्ह लड़की है मैं जरा हसी और अपना घूंगट सरकाने लेगी मुझे घूंगट सरकाते देखवे जरा मुस्कुराई मैं भी जरा हस पड़ी पर कुछ बोली नहीं उनकी नौकर आए और देखते ही देखते रस्सी समेत घढ़ान बाहर निकाल लिया गया करेब पौन घंटा कुए पर लग गया अम्मा जी के घुड़कियों का डर तो लगी रहा था जल्दी जल्दी आए घढ़े को घिनोची पर रखकर रस्सी को खूटी पर टांगने के लिए जो ही मैंने हाथ उपर उठाया देखा कि हाथ में सोने का कंगन नहीं है अब तुम कहोगे कि पानी भरने वाली और सोने के कंगन या क्यासा मेल या भी बताती हूँ या कंगन मेरी मा का था मरते समय उन्होंने अनुरोध किया था कि या कंगन व्याह के समय मुझे पैर पुजाई में दिया जाए इस प्रकारिया कंगन मुझे मिला रस्सी टांग कर में कुवे की तरफ भागी देखा तो वे सामने से आ रहे थे उन्होंने यह कहकर कि यह तुमारे अलढ़पन की दूसरी निशानी है कंगन मेरी तरफ बढ़ा दिया कंगन लेकर चुप चाप मैंने जेब में रख लिया और जल्दी से घर चली आई घर आकर देखा तो पतिदेव स्कूल से लोटे थे अम्मा जी बड़े क्रोध में उनसे कह रही थी देखा नई बहू के लक्षन एक घरा पानी भरने गई तो घंटे भर बाद लोटी है और यहां पानी रखकर फिर दिवानी की तरह कुवे की तरफ भाग रही है मैंने तो पहले ही कहा था कि शहर की लड़की न व्याहो पर तुम न माने बेटा भला यह हमारे घर निमने के लक्षन है और सब तो सब पर जमिनदार की लड़के से बात किये बिना इसके क्या आट की थी यह इधर से भागी जा रही थी और वह उधर सामने से आ रहा था उसने जाने इसे क्या दिया इसने लेकर जेब में रख लिया मुझे तो यह बाते नहीं सुहाती फिर तुम्हारी बहु है तुम जानो बिगाड़ो चहे बनाओ फिर मेरी तरफ उन्होंने गुस्से से देख कर पूछा क्या है तुम्हारी जेब में बतलाओ तो मैंने कंगन निकाल कर उनके सामने रख दिया वे फिर डाट कर बोले यह उनके पास कैसे पहुँचा मैंने डरते डरते अपराधिनी की तरह आदी से लेकर अंत तक कुईपर का सारा खिस्सा उन्हें कह सुनाया इस पर अम्मा जी और पतिदेव दोनों की ही जिड़किया मुझे सहनी पड़ी साथी ताकीद की गई कि अब मैं उनसे कभी न बोलू क्या पूछते हो उनका नाम है रहने दो मुझसे नाम न पूछो उनका नाम जुबान पर लाने का मुझे क्या अधिकार है तुम्ही तो मेरी कहानी से मतलब है न हाँ तो मैं क्या कह रही थी मुझसे कहा गया कि मैं उनसे कभी न बोलू यदि यह लोग फिर कभी मुझे उनसे बोलते देख लेंगे तो फिर मेरी कुशल नहीं मैंने दीन भाव से कहा कि मुझे से घर के सारी काम करवा लो परन्तु कल से मैं पानी भरने न जाओंगी इस पर पतिदेव बिगड़ कर बोले तुम पानी भरने न जाओगी तो मैं तुम्हें रानी बना कर नहीं रख सकता यहाँ तो जैसा हम करेंगे वैसा ही तुम्हें करना पड़ीगा उसके बाद क्या बतलाओं की क्या क्या हुआ जो जो मुझे उनसे बोलने को रोका गया क्यों तो एक बार जी भर उनसे बात करने के लिए मेरी उतकांठा प्रबल होती गए किन्तो मेरी साथ कभी पूरी न हुई वे जाते जाते एक दो बाते बोल दिया करते जिसके उत्तर में मैं केवल हस दिया करती लेकिन लोग यह भी न सह सके और तिल का ताड बन गया अब मुझ पर अनेक प्रकार के अत्याचार होने लेगे हर दो-चार दिन बाद मुझे मार भी पड़ती थी परन्तो मैं करहे क्या सकती थी मैं तो उनसे बोलती भी न थी और उनका बोलना बात करना मेरी शक्ती से परे था उन्होंने मुझसे कभी कोई ऐसी बात नहीं की जो अनुचित कही जा सके उन्हें तो शायद विधाता ने रोते हुऊं को हसा देने की कला सिखाई थी वे ऐसी मीठी चुटकी लेते कभी हसी की बात भी करते तो इतनी सभ्यता से इतनी नपी तुली की मैं चाहे कितनी ही दुखी क्यों न हूँ चाहे कितने ही रंज में हूँ हसी आए ही जाती थी किन्तो धीरे धीरे मुझ पर होने वाले अत्याचारों का उन्हें पता लगी गया उनके दयाले हुरिदे को इससे बहुत गहरी चोट महुची उस दिन अन्तिम दिन जब मैं पानी भरने गई वे कुए पर आये और मुझ से बोले मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ उनके स्वर में पीडा थी शब्दों में माधुरे और आखों में न जाने कितनी करुणा का सागर उमड़ रहा था मैंने आश्चरे के साथ उनकी उर देखा आज पहली ही बार तो वे मेरे इतने पास आकर बोले थे उन्होंने कहा पहली बात जो मैं तुमसे कहना चाहता हूँ वह यह कि मेरे कारण तुम पर इतने अत्याचार हो रहे है यदि मुझे पहले पता चल जाता तो वे अत्याचार कब के बंध हो चुके होते दूसरी बात जो मैं तुमसे कहने आया हूँ वह यह है कि आज से मैं तुम पर होते अत्याचार की जड़ उखाड़ कर फेंके देता हूँ तुम खुश रहना मेरी अलहरानी यदि मैं तुमें भूल सका तो फिर यहां लोटकर कभी न आऊंगा और यदि नहीं तो आज ही सदा के लिए विदा होता हूँ मुझ पर बिजली सिगिरी मैं कुछ बोल भी न पाय थी कि वे मेरी आँखों से ओजल हो गए अब मेरी हालत पहले से भी ज़्यादा खराब थी मेरा किसी काम में जीना लगता था कलेजे में सदा एक आग से सुलगा करती परन्तु मुझे खुल कर रोने का अधिकार न था अब तो सभी लोग मुझे पागल कहते हैं मैं कुछ भी करूं करने देते हैं इसलिए तो आज खुल कर रो सकती हूँ और तुम्हे भी अपनी कहानी सुना सकती हूँ किन्तु क्या तुम यह बता सकोगे कि वे कहा हैं मैं उन्हें एक बार देखना चाहती हूँ मेरी यह पीडा, मेरा यह उनमाद उन्ही का तो दिया हुआ है यदि कोई सहरिदे उनका पता बता दे तो मैं उनकी थाती उनी को सौपदू कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद